हम लोग को लिखित दे दें कि हमारे पास यह आदियस आया है तो आप लोग को हम पेपर नहीं देने देंगे अधिकारी यह आदियस आया है रेकॉर्डिंग चल रही है कोई बता दे कि हम लोग के पास यह है अधियस आधियों बहुत है आपको अपने यूट्यूब चैनल एन आएस ऑनलाइन हब में तो दूस्तों इस वीडियो में बात करेंगे एनायस डिलेट की वेलेटी के बारे में जैसा कि बिहार में अभी जो है 99 परसंट जो है पक्च में आ गया है फैसला और इस तारिक को यानि संबार को जो है जजमेंट आना है लिखित आना है ओडर तो दोस्तों यहां पर यूपी वालों के वेल ब्रीट दे रहा हूं और यह दोस्तों आप लोग के मदश सरही हो पराखा है जो भी सिच्छक भीज अपडेट में उसको आप लोग तक पहुचाने का कोसिस कर रहा हूं और दोस्तों यह जो है छोटी सी रिक्वेस्ट है इस वीडियो में कि आप लोग इस वीडियो को जादा-जादा सभी एनाइस डेलेड यूपी सिच्छा को तक पहुचाने का कोसिस किजिएगा क्योंकि पर बहुती बड़ा एक डिसिजन लेने वाले हैं यूपी के अनाय सिचक तो दोस्तों यहां पर लिए जाएंगे बहुती बड़े फैसले अहम निरले लिए जाएंगे और जान ले आपको कहां पर आना है पूरी इस वीडियो में आपको बताएंगे अब यूपी सिच्छक कि वीडियो को बनाने में जो है बहुत महनत लगती है टाइम लगती है तो वीडियो को आप लाइक किजिएगा अगर अच्छी नहीं लगती है फिर भी आप डिसलाइक कर सकते हैं और कोई भी कोईरी रहती है तो आप नीचे में कॉमेंट करें मैं सारे कॉमेंट का जो है ज गरूरी चेक किजेगा तो दोस्तों पहले जो है आपको 12 तरह के मीटिंग के कुछ में वीडियो दिखाना चाहता हूं इस वीडियो चैनल के माईधम से और यह दोस्तों आप लोग के सहायता से ही हो पाती है जितने भी मैं अपडेट दे पाता हूं आप लोग के मदद से ही मै दे पाता हूं यह एनाएस से च्छोको का आवाज है यह चैनल जिस तरह जो बिहार में मैं सारा अपडेट देता रहा और आप लोग के सहायता से ही इतना बड़ा हो पाया है जिसा कि बिहार में अगर दोस्तों अब यूपी में मायनेता दिलाने के लिए हमारी चैनल लगात आप अपडेट दे रहा है यहां पर तो दोस्तों इस वीडियो का आप देखें जो 12 तरीक को मीटिंग हुआ था ना एक तरीके से फीस की जरूरत पड़ेगी और उसमें बल्ग अमाउंट में लोगों की जरूरत पड़ेगी क्योंकि एक व्यक्ति रच आदमी खूद 60,000, 50,000, 25,000 पीस भरने के लायक नहीं है यहां पे क्योंकि सब लोग उस बैक्डाउंट से नहीं पिलांग करते हैं कि 50,000 पीस भर सकें तभी सभी लोगों ने ऐसे ऐसे को प्राइब किया है कि कम में अधिक हमें दिगरी की पानेता मिल जाए तो इसमें लोगों की तो जरूरत का किसी भी तरीकर से पड़ेगी ही अब याज 20 है 25 से कल 50 होंगे 100 होंगे और उसको बढ़ाते ही जाना है तभी हमारा काम हो पाएगा और कैसे भी हम लोगों को वह करना ही पड़ेगा त्योंकि या तो आप अपनी डिगरी को लुप पाड़के फेक दीजिए और या तो बढ़ना है तो लोगों को जुटाईए और बात को अगे बढ़ाई है ऐससे नहीं काम दे लेघा करना पड़ेगा कुछ करना क्या है कि हम लोगों किषी से जगडा बवाल नारे भाजिय नहीं करनी है हाई कोट के तरफ जाने का मूड बनाना है मूड बनाने के लिए लोगों की जरूरत है क्योंकि अगर रिजन्ट पिलेगा तो हाई कोट से और कोई भी यहाँ पर आदमी नहीं है जो आम लोको रिजन्ट दे सके क्योंकि DM, SDM, उत्तर प्रदेश, साथसन हमारे खिलाब हो तभ तो हखिए है क्योंकि आप आदम उठा सके हाई कोट के अलावा तो इसके लिए सकते जाते जारूर यह आप भाए कि जो पड़ा बढ़े और हम लोगों दिरे दिरे आगे पड़ सके इससी तरह से यह मैं करना चाहूंगा कि आप लोगों को पुटा के गताए। कि आपके यह एक बनाने हैं सब अपनी विचार रखने हैं यहां किसी की विचार धारा को दबाएने जिए नहीं कि हमने शुक्त आपको रखिए जो भी आपको गलत लखे उसको रखिए शमस्या को आपनों उठाईए जिसको दुछ कहना उसके बैटे नहीं अपनी बात को सब्सक्राव करतारा किको रखना है कि को बसे एंके यह कर पाएंगे हम लोग अगर आप लोग में और जैसा आप लोग करेंगे वैशे हम बढ़ता यह संभाव नहीं है दोस्तों जैसा कि आपने देख लिया और उस लेटर जारी किया गया था वहाँ पर सभी सिचक बैठने के बाद तो उस लेटर को मैं दिखाना चाहता हूं और आपको कहाँ पर यह आना है सारा उस लेटर में लिखा आए जो भी सिचक जो है अनाइस डीक को अपने हग दिलाने के लिए क्योंकि दोस्तों हमारी जो कोर्स से बिल्कुल ही दो यर्स है टू यर्स का कोर्स है जहां तक बात करें यूपी टीटी में निकाला दे और यहां पर देख सकते हैं कि जो लोग अपने हग के लिए एक जूट हो अपना समर्थन दे तभी हमारी मांग पूरी हो पाएगी आज सभी अधिक से अधिक जो है उन्नीस एक दो हजार बीस को बारा बजे एक जो मीटिंग है न्यू कोलोनी पार्क देवेरिया यूपी अनास डेलेड वाले जरूर यहा वाट्सप गूरूप दिया है वहां पर आप जूड़ सकते हैं साते साथ टेलीगराम फेस्बूक सारा गूरूप दिया है आप वहां पर जूड़े और यहां पर बात करेंगे उस लेटर का तो दोस्तों इस देख सकते हैं यह बारा तरिक का जो रविबार को बेठक हुआ कि आज दिनांग 12-2020 एनाइस से डियलेड के लिए हुए समझ से चको ने उत्तरपद्देश पातरता परिक्षा निसकासन का बिरोद करते हुए देविरिया के न्यू कोलोनी इस्तित दिन दयाल उपद्धाय पार्क में मीटिंग हुई यानि ये दोस्तो अगले संडे की है और इस संडे को होने वाले है यानि कल जिसका भारी सेंखा में सिच्छकों ने पहुच कर समर्थन दिया और आगे यहां पर देख सकते हैं मीटिंग में सभी सिच्छकों ने एकमत होका सरकार के अभित कृतु एवम अधिकारियों के हनन के बिरोज जहे उच ने आले जाने की योजना बनाई है और जिसमें डेलेड मीटिंग अध्यक्ता स्रीमती अनीता सिंग यहां पर देख सकते हैं उपाई ध्यक्च प्यूस मिस्रा के संबोदित करते हुए सिच्छकों का जो है उत्साव वर्धन किया तथा मीटिंग में सामि सिच्छकों ने नादिया इस तरह का जो है यहां पर उपस्तित थे और यहां पर आगे कहना है इस तरह का सिच्छक यहां पर उपस्तित थे देख सकते हैं या इतियादी मीटिंग में सामिल संग्रम सिविल कोट देविरिया ने भी मारदसन दिया था आयन प्रसिचुक से अ प्राम्त को होने वाली सुनिचित है अता सभी नाइस डिलेट को प्रसिचक सिच्चक अनुरोध है कि समय से दिन द्याल उपाई धाय पार्क इस्तित कोलोनी न्यू कोलोनी में जो है उपस्तित होकर होने की किरपा करें दोस्तों बहुती बड़ी अपडेट आ रहे है नाइस चैनल के माईधम से देता रहां तो आगड़ा है कि दोस्तों कि आप भारी से भारी सैंखा में पहुचे न्यू को लोनी पार्क देवरिया में पहुचे वहां पर भारी से भारộtसेंखा जब हम लोग एकजूल्ट नहीं हो पाईंगे तब तक हम लोग मांचता नहीं सकते हैं जैसे कि बिहार में महायनेता 90% मिल गया है और judgment जो आना है लिखित आना है तो दोस्तों बहुती खुसी की बात होगी कि एक राज में मिलेगा तो उसके अधार पर दूसरे राज को भी मिल जाएगा तो दोस्तों यह था आज का अपडेट चैनल पर नहीं है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना वीडियो को सभी तक सेयर कर देना